अचानक से घर पर कोई मेहमान आ जाए या आपको मीठा खाने का मन हो और घर पर मिठाई ना हो तो ये मिठाई की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bina गैसजलाए घर की चीज़ों से बस मिनटों में ये तैयार हो जाती है और टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा, एकदम मावे की बर्फ़ी की तरह लगता है ये खाने में। चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक छोटे से मिक्सी जार लेंगे, उसमें हम एक कप चीनी और दो हरी इलायची का फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। एकदम फाइन पीस लीजिएगा क्योंकि हम बिना गैसजलाए ये मिठाई बना रहे हैं। अब हम ब्रेड लेंगे। मैंने यहाँ पे आठ पीसेस ब्रेड लिया है और उनके किनारों को मैंने अच्छे से काट लिया है। अब इनका हम क्या करेंगे, इनको छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे जिससे ब्रेड हमारा अच्छे से पीस जाए। आप ब्रेड को अच्छे से ग्राइंड कीजिएगा, नहीं तो इसमें क्या रह जाते हैं ना, गुठलियाँ रह जाती हैं। इन्हें एकदम अच्छे से पीस लेना है। देखिए मैंने अच्छे से ब्रेड पीस लिया है, फाइन पाउडर नहीं होता है, थोड़ा खुरदुरा खुरदुरा रह जाता है। इसके बाद हम एक मिक्सिंग बॉल लेंगे, उसमें ये पीसी हुई ब्रेड ले लेंगे। फिर जो हमने चीनी और इलायची का पाउडर बनाया था उसको लेंगे और एक कप deccicated coconut यानी नारियल का बुरादा और एक कप milk powder ऐड करेंगे। इन सबको हम अच्छे से एक बार मिला लेंगे। फिर इसमें दो चम्मच फ्रेश मलाई लेंगे, ज़्यादा पुराना मलाई नहीं लीजिएगा, और चुटकी भर ग्रीन एप्पल कलर का food color ऐड कर रही हूँ। आप बिना कलर के या अपने हिसाब से कोई भी कलर यहाँ पे ले सकते हैं। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथों का इस्तेमाल करें, बिना हाथों से ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा, हाथों से ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। कलर को मैंने एकदम अच्छे से मिला लिया है। अब इसे हम आटे की तरह गूँथेंगे। इसके लिए मैं तीन छोटी चम्मच ठंडा दूध ले रही हूँ। गर्म दूध या कच्चा दूध का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, इससे मिठाई ख़राब हो सकती है। ये ईज़िली गुथ जाता है। देखिए कितना अच्छा से ये गुथ रहा है, एकदम अच्छे से गुथ जाएगा, आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी गूँथने में, एकदम आराम से, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसको गूँथने में, बस दो से दो मिनट के अंदर ये गुथ जाएगा। देखिए इतने अच्छे से गुथ गया है, एक बड़ा सा बॉल की तरह ये हो गया है, एकदम अच्छे से नरम हो गया है गुथ के। बस हमें इतना ही इसे गूँथना है। अब हम यहाँ एक दूसरा मिक्सिंग बॉल लेंगे। इसमें वन कप deccicated coconut यानी नारियल का बुरादा और एक कप से थोड़ा सा कम milk powder और चार चम्मच पिसी हुई चीनी और थोड़ा सा केसरिया रंग का food color ऐड कर रही हूँ और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे भी, इन सबको भी हम हाथों से मसल मसल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एकदम अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा जिससे कलर एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे भी हमें गूँथना है। इसके लिए हम इसमें तीन चम्मच ठंडा दूध मिक्स करेंगे।
एक साथ ज़्यादा दूध ऐड नहीं कीजिएगा, नहीं तो हमारा मिक्सचर गीला हो जाएगा। ज़रूरत पड़े तो आप बाद में भी दूध ऐड कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा करके दूध को ऐड कीजिएगा। अच्छे से गूँथ लेंगे। इसे भी गूँथने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ईजीली ये गुथ जाता है, एकदम आराम आराम से ये गुथ जाएगा। अब मैं इस मिक्सचर में थोड़े से टूटी फूटी ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ अपनी पसंद का कोई भी नट्स ऐड कर सकते हैं और इनको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। ज़्यादा इसको मसलिएगा नहीं क्योंकि टूटी फूटी भी अपना रंग छोड़ देता है, इसीलिए एकदम आहिस्ता से जस्ट हमें मिक्स कर लें। ये मिक्सचर भी हमारा रेडी हो गया। अब हम एक प्लास्टिक शीट ले रहे हैं। आप यहाँ बटर पेपर या एल्यूमिनियम फॉइल भी ले सकते हैं, बट प्लास्टिक तो हर किसी के घर में इजीली अवेलेबल रहता है, तो इसीलिए मैं यहाँ प्लास्टिक यूज़ कर रही हूँ। और थोड़ा सा इस पर घी लगा ले रही हूँ अच्छे से। इसके बाद जो हमने ग्रीन कलर का मिक्सचर तैयार करके रखा है ना, उसको ले रहे हैं और उसको अपने हाथों से एकदम आहिस्ता आहिस्ता करके चारों तरफ से फैला लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, चारों तरफ से बराबर फैलाइएगा। देखिए कितने अच्छे से मैं फैला रही हूँ, ईज़िली ये फैल जाता है, इसमें किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब हम अपना दूसरा वाला मिक्सचर ले रहे हैं, इसे भी हाथों से घुमा घुमा कर थोड़ा सा सिलेंडर शेप की तरह बना लेंगे। ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, ग्रीन मिक्सचर की जितनी चौड़ाई है बस उतना ही करना है। फिर इसे हमें अच्छे से कवर कर देना है। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ठीक वैसे ही आप भी कीजिएगा, आसानी से हो जाता है। दोनों साइड से इसे हमने अच्छे से कवर कर लिया है और थोड़ा सा प्लास्टिक में हम रैप करके इसे घुमा लेंगे जिससे ये शेप में आ जाए। देखिए इसे मैंने एकदम अच्छे से प्लास्टिक में रोल कर लिया है और एकदम अच्छे से थोड़ा घुमा लिया है।
प्लास्टिक को थोड़ा सा खोल कर इस पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स काट कर इस पर डाल देंगे और प्लास्टिक की हेल्प से ही हमें अपनी मिठाई को पर ड्राई फ्रूट्स लगा लेना है। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ ठीक वैसे ही आप कीजिएगा, एकदम आराम आराम से हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है।
इस देखिए कितने आराम से रोल हो जा रहा है ना, हमारे मिठाई पर अच्छे से ड्राई फ्रूट्स लग गए हैं। अब इसे हम सेट कर लेंगे। आप इसे ऐसे ही आधे घंटे के लिए छोड़ दें या फ्रिज में रख दें, ये एकदम अच्छे से सेट हो जाता है। आधा घंटा बाद हमारा मिठाई एकदम अच्छे से सेट हो गया। अब हम प्लास्टिक निकाल देंगे। देखिए कितने अच्छे से सेट हो गया है। अब इसे हम पीसेस में काट लेंगे। देखिए कितना आराम आराम से ये कट जा रहा है। बीच में काटते काटते आप चाकू को साफ़ ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे मिठाई एकदम बराबर कटेगी। देखिए कितने आराम से कट रहा है, एकदम नरम नरम बना है और टूट भी नहीं रहा है, मतलब एकदम अच्छे से सेट हो गया है। कितना डिलीशियस दिख रहा है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है यह मिठाई खाने में और बनाना तो आपने देखा ही कितना आसान है। एक बार इस मिठाई को ज़रूर बनाइएगा, सब आपकी तारीफ़ ना करे तो फिर बोलिएगा। बहुत ही ये टेस्टी बनता है, बहुत जल्दी बन जाता है और घर की चीज़ों से मैंने इसे बनाया है, बहुत ही ईज़िली ये मिठाई बन जाता है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है इसका कलर, इसका खूबसूरती में देख कर ही मन करेगा कि आप इसे खा ले बस। देख अब मैं नरम नरम बना है, एकदम परफेक्ट शेप आया है, कलर भी बहुत अच्छा आया है, लग रहा है ना एकदम मार्केट वाली मिठाई। अब इसे मैं इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। देखिए कितना नरम और जूसी बना है, एकदम मावे के तरह बना है, एकदम नरम नरम तोड़ एकदम आराम से टूट जा रहा है, एकदम दानेदार है। अब मार्केट से मिठाई क्यों लाना जब आप घर में इतना अच्छा मिठाई बना सकते हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.